बिस्मिल्लाइ रमाने रिम, असलाम लेकुम, आज हम बनाएंगे चिकन क्रिस्पी रेस्टोयन में आपने बहुत बर खाया है, यह सेम वैसी ही टेस्ट देगा, आएए इसकी शुरुवात करते हैं हमने 700 ग्राम चिकन बोनलेस लिया है, इसको क्यूप्स में काट डिया है, इसमें हम आदा चमच काली मिल्च डालेंगे और एक चमच सफेद काली मिल्च डालेंगे आदा चमश नमक जैसे कि SAUCE में नमक होते है इसे हम आदा ही चमश नमक डालेंगे एक चमश ब्लाक सोया SAUCE एक अंड़ा जिसे हमारा चिकन अंद़ा से जूसी रे और बहार से क्रिस्पी रे दो चमश मैदा और तीन बड़े चमश कॉन फला इसे हमारे चिकन में अच्छे से क्रिस्पीनेस आए इसे हम मिला के अच्छे से 5 घंटा मेरिनेट होने देंगे और डीफ राइ कर देंगे आईए इसकी सॉस बनाते हैं क्रिस्पी की सबसे पहले हम कडाई में तेल करम करेंगे और उसमें 6 बड़े चमच लेसुन बारिक गुटावा डालेंगे लेसुन को बारिक चॉप किया हुआ है इसमें लेसुन जादी लगती है तो थोड़ा कॉंटिटी में लीजेगा लेसुन को हमको इसका कच्चापन स्लो में निकाल लेना है फ्लेम को स्लो रखेंगे और इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे और इसके जितने भी कच्छापन है लेसून के फुल हटा देंगे हलका सा लाल करेंगे एकदम ब्राउन नहीं करनी है अब इसमें हम एक प्याज प्याज हम काट के डाल देंगे और एक शिम्ला मिर्च भी डालेंगे प्याज और शिम्ला मिर्च को हमने क्यूप्स में काटा है अब प्याज और शिम्ला मिर्च के साथ हम लेसून को भूनेंगे ताकि हमारा प्याज भी नरम हो जाए और शिम्ला मिज भी पख जाए यह बहुत ही इजी रेसिपी है और जट पट रेसिपी है इसे गर्मा गर्म ही सर्फ किजेगा तूरन जब पैटे खाने को तब ही बनाईगेगा अब इसमें दो चमच शेजवान चटनी एक चमच रेड चिली सॉस और आदा चमच ब्लाइक सोया सॉस और दो बड़े चमच टोमाटो केचप साथी साथ इसमें एक चमच सफेट काली मिल्च हमने इसमें नमक नहीं डाला है क्योंकि सॉसेस में नमक और हमारे चिकेन ने भी नमक है अब इसे अच्छे से मिलाएंगे प्लाइक सोया सॉस मैंने आदा चमच और लिया है मिलाएंगे और इसमें जो हमने फ्राइ किया वा चिकेन है उसको डालके अच्छे से मिलागे एक मिनिट टक और पकानी है ताकि हमारे जितने भी सॉसेसे वो चिकेन में अच्छे से कोटिंग हो जाए फ्लेम हमारा मीडियम ही रहेगा इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स करिएगा हमारे चिकेन में अच्छे से सॉसेस का कोटिंग होना चाहिए एक मिट हो जाए तो इसे हम निकाल लेंगे अच्छा इसमें मैंने एक पिंच शक्कर डाला है यह टोटली ऑप्शनल है अगर मीठा हलका सा फ्लेवर चीए तो डालिएगा नहीं चीए तो फिर नहीं भी डाल सकते है डेस्टोइन में डाला जाता है इसलिए मैंने एक पिंच शक्कर भी डाला है अब इसे गर्मा गर्म सर्फ कीजेगा मैंने सफेद तिल उसे गानिश किया है इससे अच्छे और जादा क्रंचिनेस आएगा यह बहुत एजी और रेट पर्ट रेसिपी है और इसे गर्मा गर्म बनाएगा अला अफिस